कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। तो हाँ, बंदी रक्षक का कल विज्ञापन जारी हो गया ukpsc के माध्यम से। होपफुली आप लोगों ने वो पढ़ लिया होगा, उसके सारे जो भी उसने पॉइंट रखे हैं, जो क्वालिफिकेशन है, जो एज का क्राइटेरिया है, फिजिकल का है, एग्जाम की डेट वगैरह जो भी है, जितना भी उसने दिया था, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। ठीक है, मैं तो सिर्फ ये बताने आया हूँ आप लोगों को कि बच्चों ये फॉर्म जरूर भरना, मतलब जो उस एज क्राइटेरिया में या जो उसके लिए अर्हता धारण करते हैं उन सभी छात्रों से मैं ये कहूँगा कि इसमें ज़रूर भरिएगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है रिटर्न तो अलग चीज़ है, लेकिन फिजिकल का जो पोर्शन है, 22 साल की उम्र के बच्चे से मैं 35 साल के इंसान की तुलना नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, वो तो फिर एज का क्राइटेरिया रहता है, फिर कहाँ वो थ्रो फेंकेगा, कहाँ वो दौड़ेगा उतना, कहाँ फिर वो चिनअप वगैरह मारेगा इतना, वो थोड़ा सा डिफरेंस आ ही जाएगा। लेकिन जो शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं, भगवान ने जिनको स्वस्थ रखा है अभी तक, जिनको लगता है कि यार हाँ हम कर सकते हैं, तो आप ज़रूर फॉर्म फिल करिएगा। एग्जाम क्रैक करने के बाद जाना ना जाना अलग बात है, वो सेकेंडरी हो जाता है, क्योंकि आज के समय में नौकरी की कितनी महत्वता है, मतलब आप समझ रहे होंगे कितनी महत्वपूर्ण है, ये बहुत आप अच्छे से जानते हैं। और इस समय में जो बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है, लोग इतने परेशान हैं, कहीं भी उनके दो रोटी का, दो रोटी की व्यवस्था हो जाए, ये सब सोचते हैं। ठीक है, तो मैं यही मान के चल रहा हूँ कि जो छात्र यानी एटलीस्ट 28, 29, 30 साल, 31 साल, 32 साल तक के जो छात्र हैं, जिनको लगता है कि यार हाँ हम कर सकते हैं इसको, इसको इसके जो फिजिकल वाला पोर्शन क्योंकि उसका थोड़ा सा हार्ड है, जिसको लगता है कि यार हाँ हम इस मतलब लड़ सकते हैं इस चीज़ में, उनको जरूर फॉर्म फिल करना चाहिए। ठीक है, बाकी जो फिर इसी की तैयारी कर रहे हैं, लाइक जो पुलिस कांस्टेबल की तैयारी किए हुए बच्चे हैं, या अपने आप में जिन लोगों ने आ, ये और दरोगा की तैयारी, उनके लिए तो ठीक ही है, वो तो करते आए हैं। ठीक है, तो मैं ये कहूँगा कि कभी भी किसी पद को छोटा मत समझना। ठीक है, हर नौकरी की अपनी एक वैल्यू है, हर नौकरी की अपनी एक इज्जत होती है, तो ये मत समझना कि इसका स्केल ये है, कुछ ना सही से कुछ तो सही ना, मतलब आप कुछ नहीं है उससे अच्छा कुछ तो होना बेहतर है। और अगर आपके अंदर ऐसे गट्स होंगे, अगर आपके अंदर इतना जुनून है, जज्बा है, तो आप कहीं से भी बाहर निकल सकते हैं। यानी आप उस जॉब से आप बेहतर तैयारी आगे के लिए कर सकते हैं, फ्यूचर के लिए आप अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं, यानी कहीं ना कहीं वो आपके हाथ पे डिपेंड है। लेकिन आज के समय में सबसे पहले सेल्फ डिपेंडेंट होना बहुत जरूरी है। ठीक है, यानी आप अपने पैरों पर खड़े होगे तो माँ बाप का भी आपका सपोर्ट हो जाएगा, आप कहीं आप अपनी रोटी की व्यवस्था कर लीजिए, वही काफी रहता है। ठीक है, और जब पैटर्न एग्जाम के सेम है, सेम का मतलब आप देखिए पुलिस कांस्टेबल है, पटवारी लेखपाल है, दरोगा है, कनिष्ठ सहायक है, अभी बंदी रक्षक हो जाएगा, फॉरेस्ट गार्ड हो जाएगा, यानी 5 से 6 मौके लगभग अधिकांश छात्रों को, अब मैं ये नहीं कहूंगा सारे छात्रों को मिल रहा है, लेकिन 5 से 6 मौके अधिकांश छात्रों को मिल रहा है कि वो सेम पैटर्न के एग्जाम वहां देके आए। आप बताओ कितनी गलतियां कर सकते हैं, एक बार गलत कर सकते हो, 2 बार, 3 बार, 4 बार, कितनी करेंगे बताओ। 5 से 6 जब आपको मौके मिल रहे हैं, तो मैं ये चाहता हूं कि ukpsc जितने अभी एग्जाम करा रहा है इसमें से कहीं ना कहीं आप लोग फाइनली सेटल हो जाएं, और आपका सेटलमेंट आपके माँ बाप, आपके घर परिवार, इन चीज इन लोगों के लिए भी क्या होगा, एक प्रकार से थोड़ा सा उनको भी राहत देगा। ठीक है, ये बहुत आज के समय में जरूरी है। देखिए जो विज्ञापन है वो आपने पढ़ ही लिया होगा, मैं उम्मीद करता हूं। तो इसको जो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है पांच दिसंबर है, यानी पंद्रह नवंबर, यानी आज से लेके पांच दिसंबर तक आप क्या कर सकते हो, फॉर्म फिल कर सकते हो। ये डेट आपकी दी हुई है। अब सबसे पहले देखना, जब भी फॉर्म फिल करोगे, मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, फॉर्म गलत मत भरना है। दोस्तों ने भर दिया था, कैफे वाले ने ऐसा कर दिया, ये ये नहीं चलता बच्चों। आप इतने सीनियर बच्चे हो चुके हो, इतने बड़े हो चुके हो, फिर भी अगर फॉर्म गलत मार के करके आ रहे हो, फॉर्म गलत भर के फिर कह रहे हो कैंसिल करता हूं, दोबारा भर सकता हूं, मैं नहीं दूंगा जवाब। मैंने आपसे बार बार कहा है कि आप लोग इस चीज को बहुत केयरफुली कीजिए, ये आपके भविष्य का सवाल है। आप लोग अगर फॉर्म ही गलत गलत भर देते तो कैसे होगा बताइए। कम से कम इतना दो या तीन बार उसको रिव्यू कीजिए। क्लिक करने से पहले आपका सॉफ्टवेयर आयोग का भी ये पूछता है क्या आप लोगों ने अच्छे से रीड कर लिया, क्या आपने सही फिल किया, क्या आपके दावे सही हैं, तब जाके ओके कीजिए। पता नहीं किस धुन में, किस होश में आप लोग ये करते हैं कि फिर भी फॉर्म गलत भरे आते हैं। तो मैं ये नहीं चाहता हूं कि आप लोगों का फॉर्म किसी भी केस में क्या हो, गलत फिल हो, ठीक है। तो पंद्रह नवंबर से पांच दिसंबर तक आपका फॉर्म भरने की तिथि है, ये आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। पदों की संख्या इसमें है टू टू थर्टी एट, ठीक है, दो सौ अड़तीस पदों पे इसमें क्या है, विज्ञापन निकला है, जिसमें से जो मेल हैं यानी जो पुरुष अभ्यर्थी हैं उनके इसमें दो सौ चौदह पद हैं, ठीक है, टू हंड्रेड एंड फोर्टीन, और महिला जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए चौबीस पदों पे इसका विज्ञापन जारी हुआ है, ठीक है, यानी चौबीस फीमेल हैं और दो सौ चौदह पद मेल के लिए हैं, ठीक है। ये आपने पढ़ लिया होगा। दो सौ अड़तीस कुल जेल बंदी रक्षक के पद यहाँ पर आए हुए हैं, जिसमें दो सौ चौदह पदों पर पुरुष अभ्यर्थी और चौबीस पदों पर महिला अभ्यर्थी क्या कर सकती है, आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, अगर आपने एक बार फॉर्म भर लिया, इस सेंटेंस को ध्यान से सुनना, अगर आपने एक बार फॉर्म भर लिया तो फॉर्म में आप संशोधन नहीं कर सकते। ये मैं नहीं कह रहा, आयोग का notification कहता है। आयोग का अगर आपने विज्ञापन पढ़ा होगा तो उसमें साफ साफ लिखा है कि एक बार अगर आपने फॉर्म फिल कर लिया तो उसमें आप संशोधन नहीं कर सकते। वो इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूं कि आपको कितने केयरफुली उस फॉर्म को फिल करना है, बहुत सोच समझ के फॉर्म फिल करिएगा, ये नहीं कि हवाबाजी में उस फॉर्म को आप लोग क्या कर रहे हैं, फॉर्म को फिल कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा, इसमें साफ साफ लिखा है कि आपकी जो शारीरिक परीक्षा होगी वो पहले होगी, ये ध्यान देना, यानी आपका फिजिकल का एग्जाम जो है पहले है, यानी शारीरिक परीक्षा आपकी क्या होनी है, पहले होनी है, ठीक है। देखो, शारीरिक परीक्षा जो होगी आपकी वो पहले होगी, ठीक है, शारीरिक परीक्षा पहले होगी, यानी कहीं ना कहीं आपका फिजिकल पहले है, रिटर्न बाद में। अब देखिए ये अच्छी भी बात हो सकती है, क्यों? क्योंकि रिटर्न की तैयारी तो आपकी ऑलरेडी है ना, अब आप फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं जो छात्र इसकी तैयारी करना चाहते हैं। रिटर्न तो आपका ऑलरेडी मजबूत है, ऑलरेडी आपने उसको पढ़ा, इतने समय से आप पढ़ लें, क्योंकि आपका फॉरेस्ट गार्ड भी होगा, आप वही चीज पढ़ने वाले हैं, आपका पटवारी लेखपाल होगा, आप वही पढ़ेंगे, आप दरोगा की तैयारी करेंगे, आप वही पढ़ेंगे, आप कनिष्ठ सहायक की करेंगे वही पढ़ेंगे, आप कांस्टेबल की पढ़ेंगे वही पढ़ेंगे। यानी अब आपका जो सबसे महत्वपूर्ण है, शारीरिक परीक्षा पहले होगी, ये सौ मार्क्स का है, और इसकी तिथि क्या होगी अभी आयोग ने इसको डिसाइड नहीं किया, यानी इसका एग्जाम कब होगा वो पृथक से आपको डेट दी जाएगी, इसकी कोई भी डेट अभी तक नहीं दी गई है कि इस तिथि को आपका फिजिकल होगा, इस तिथि को रिटर्न होगा, ये कहीं भी आपका नहीं दिया है। तो आपके लिए अभी सबसे महत्वपूर्ण शारीरिक परीक्षा है जो कि सौ मार्क्स की है। इसमें अगर आपने स्कोर कर लिया तो आप लोग कहीं ना कहीं पचास परसेंट, क्योंकि देखो जो एग्जाम है आपका रिटर्न है, यानी जो लिखित परीक्षा है वो भी कितने मार्क्स की है, 100 मार्क्स की। अब 100 का ये भी है, 100 का ये भी है, तो दोनों का इक्वल वेटेज है। तो अगर आप यहाँ अच्छा स्कोर कर पाते हैं तो ये आपके लिए थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, थोड़ा सा हल्का साबित होगा कि यहाँ आपको ज्यादा एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे, ठीक है। अब पेपर की डेट, कई बच्चे पूछते हैं सर पेपर कब है, इसकी डेट कब होगी। पेपर डेट या आपकी फिजिकल की डेट, ठीक है, ये जो शारीरिक परीक्षा है इसकी डेट पृथक से क्या करेगा आयोग जारी करेगा, सॉरी शारीरिक परीक्षा, ठीक है, इसकी जो डेट होगी ये क्या होगी, पृथक से आयोग की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी, यानी अभी इसको डिसाइड नहीं किया गया है कि कब होगा, ये 2-3 महीने के अंदर कहीं ना कहीं आपका फिजिकल का एग्जाम भी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण चीज आती है पदों का आवंटन। आपने देख ही लिया होगा जो रोस्टर बना है उसके आधार पर पदों का आवंटन किया है। 214 पदों पर अगर पुरुष अभ्यर्थी हैं तो उनके लिए जो पद हैं वो आपने देख लिए होंगे, महिला अभ्यर्थी हैं उनके लिए पद आपने देख लिए होंगे। तो ये कोई मेरे बताने की जरूरत नहीं है कि किसके लिए कितने पद हैं, ठीक है, ये कॉमन सेंस है आप लोगों का, आप लोग खुद ही पढ़े लिखे हैं, वेबसाइट पर जाइए और वेबसाइट पर जाने के बाद टोटल पदों का आवंटन आप लोग देख सकते हैं। देखिए 214 पदों पे क्या हुआ है मेल अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। इसमें आपने देखा जनरल के लिए जो पोस्ट डिवाइड की गई है 113 पदों पे क्या है जनरल छात्र आएंगे। उसके बाद एससी के लिए जो है 41 पद हैं एससी छात्रों के लिए। एसटी के लिए जो है अपने आप में 8 पदों पर एसटी अभ्यर्थी इसमें क्या करेंगे आवेदन करेंगे। और ओबीसी जो है 30 पद हैं ओबीसी के लिए, ठीक है, आरक्षित 30 पद के हैं ओबीसी के लिए, और ईडब्ल्यूएस के लिए हैं 22 पद। ये सिर्फ और सिर्फ जो होंगे इसमें पुरुष अभ्यर्थी होंगे, इसमें महिला अभ्यर्थी नहीं होंगे, ठीक है। जो ये 113 पद, 41 पद, 8 पद, 30 पद और 22 पद जो कैटेगराइज किया गया है ये 214 पदों पे, ये सब के सब कौन होंगे, पुरुष अभ्यर्थी होंगे, यहाँ महिला अभ्यर्थी नहीं होंगी। जबकि महिला अभ्यर्थियों के लिए सिर्फ और सिर्फ कितने पद यहाँ पर दिए गए हैं, 24 पोस्ट यहाँ पर दी गई है। 24 में देखना 12 जनरल महिलाएं हैं, 5 एससी महिला और 1 एसटी महिला, ठीक है। देखो 12 कौन है, जनरल महिलाएं हैं, 5 हैं एससी महिला, 1 है एसटी महिला, तो कितने हो गए 12 और 5 17, 17 और 1 18। इसके बाद है 4 पद ओबीसी और दो डब्ल्यू दो ईडब्ल्यूएस, ठीक है, 4 पद हैं ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस और 2 पद हैं ईडब्ल्यूएस के, 2 पद हैं किसके, ईडब्ल्यूएस के। तो ये जो पदों का आवंटन किया गया है आपने पढ़ा होगा, तो ये सब के सब इसमें महिला अभ्यर्थी यानी फीमेल इसमें क्या करेंगी, पार्टिसिपेट करेंगे, यहाँ पुरुष अभ्यर्थियों का कोई रोल नहीं होगा, ठीक है। तो ये पुरुष अभ्यर्थियों के लिए है, ये महिला अभ्यर्थियों के लिए, इस चीज को आप लोग क्या करिएगा ध्यान में रखना, ठीक है। पदों का आवंटन इस प्रकार। दिव्यांग श्रेणी के किसी भी श्रेणी के लिए ये पद आरक्षित नहीं है, ठीक है, यानी दिव्यांग जो छात्र हैं उनके लिए ये पद इसमें नहीं है, ठीक है। उसमें साफ साफ आयोग ने अपने notification में लिखा है दिव्यांग कैटेगरी के लिए ये पद आरक्षित नहीं है, ठीक है, उनको ये पद नहीं दिया गया। इसके बाद जो अगला आता है आपका वो आता है बच्चों शैक्षिक अर्हता क्या है, यानी आप क्वालिफिकेशन क्या रखेंगे इसमें, इसको ध्यान रखना।
इसमें सिर्फ और सिर्फ मान्यता प्राप्त संस्थान से यानी ट्वेल्थ होना चाहिए, यानी ग्रेजुएट ग्रेजुएशन वगैरह नहीं है, ये इंटरमीडिएट इसमें आपकी शैक्षिक अर्हता मानी गई है, ये ध्यान रखना। आप किसी भी स्ट्रीम से उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके अलावा ये कह रहा है कि देवनागरी लिपि में आपको हिंदी का कार्यालयीय ज्ञान होना चाहिए, वो कुछ नहीं है, ठीक है। आपको पता ही है देवनागरी तो पता ही है ना, लिपि देवनागरी तो आता ही है आपको, तो उसका ज्ञान होना चाहिए। उसका कोई सर्टिफिकेट, कोई प्रैक्टिकल, कोई एग्जाम नहीं होगा, वो सबको होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद हाँ ये है कि आप कोई साउथ से आया, तमिलनाडु का आया हो सकता है उसको ना पता हो, उनको लो, लोकल जो होते हैं वहां पे, ठीक। इसके अलावा जिसका एनसीसी बी सर्टिफिकेट है या प्रादेशिक सेना में जिसने दो वर्ष की सेवा दी है, इनको क्या मिलेगा, अधिमानी अर्हता मिलेगी। अधिमानी का मतलब होता है किसी केस में अगर दो अभ्यर्थियों के इक्वल मार्क्स आते हैं, यानी कोई ऐसा केस हो गया जहां पर दो छात्र हैं जिनका फिजिकल और रिटर्न मिला के 155 नंबर आ गए और सेम कैटेगरी के हैं, तो इसमें से अगर कोई छात्र इन दोनों में एनसीसी बी वाला है या जिसने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की सेवा दी है वो है, तो उसको इन दोनों में से सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। अधिमानी अर्हता इसको बोला जाता है कि इक्वल मार्क्स आने की केस में जिसके पास ये दोनों चीजों में से कोई एक चीज है उसको लिया जाएगा। अगर ये भी नहीं होगा तो फिर एज का क्राइटेरिया इसमें देखते हैं, ठीक है। अगर आप शारीरिक मापदंड देखेंगे इसमें, पहले तो मैं नॉर्मल चीजें आपको बताता हूं फिर थोड़ा समझाऊंगा, ठीक है। शारीरिक मापदंड यानी आपका जो शारीरिक मापदंड है इस इसके लिए एक चीज है, नॉर्मल सी बात है, इसमें 50% अंक लाना बहुत जरूरी है, यानी आपका जो फिजिकल होगा वो क्वालिफिकेशन ही उसका 50%। और जैसे अलग अलग है, बॉल थ्रो है आपका, रन रनिंग है, चिन अप है, पुशअप है, बैठक है, किसी भी केस में अगर आप कहीं पे 50% अंक नहीं ला पाए, यानी आप उसका क्वालिफिकेशन 50% से कम में रह गए, तो वहीं आपको बाहर कर दिया जाएगा, फिर नहीं देखा जाएगा, ठीक है। शारीरिक मापदंड में आपने अगर देखा होगा जो हाइट है, मैदानी इलाकों में छात्रों को जो माना गया है 165 सेंटीमीटर, ठीक है। पर्वतीय छात्रों के लिए जो हाइट मांगी गई है 160 सेंटीमीटर, और एससी एसटी के लिए जो मांगी गई है वो मांगी गई कितने बच्चों, एक सौ सत्तावन दशमलव पांच सेंटीमीटर। ये क्या है, मेल अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। और वजन हर किसी का कम से कम मिनिमम 55 केजी होना चाहिए, 55 केजी से कम आपको बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो चेस्ट है आपकी, सीना फुलाव है, आपने पढ़ा होगा, सीना है 78.8 सेंटीमीटर नॉर्मल, और फुला के ये कितना हो सकता है 83.8 तक, ठीक है। इतना आपको 8 सेंटीमीटर, इसको आपको सीना के फुलाव, यानी बिना फुलाए इतना, फुलाने के बाद इतना, और ये सामान्य और पिछड़े वर्ग के लिए है, ठीक है, जनरल और ओबीसी, सामान्य व पिछड़े वर्ग के लिए ये इतना इसने रखा हुआ है। जबकि इसी सीना फुलाव को अगर आप देखेंगे पर्वतीय एससी और एसटी के लिए वो 76 से 81 हो जाता है, ठीक है। यानी कोई ऐसा छात्र जो पर्वतीय से है या एससी कैटेगरी से है या एसटी कैटेगरी से है, तो यहाँ पर इनके लिए जो सीना के फुलाव है वो छिहत्तर दशमलव तीन से इक्यासी दशमलव तीन हो जाएगा, ठीक है। देखो कितना, छिहत्तर दशमलव तीन सेंटीमीटर से इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर, यानी बिना फुलाए इतना, फुलाने के बाद इतना। ये आपका पर्वतीय एससी और एसटी के छात्रों के लिए है। तो ये सीना फुलाव है। जब आप ये देखेंगे शारीरिक दक्षता, जब आप ये इन चीजों को क्वालिफाई करेंगे, यानी आपका मिनिमम क्राइटेरिया ये है, तब आप क्या कर पाएंगे, फिजिकल का एग्जाम दे पाएंगे। यानी आपका पहले फिजिकल होने से पहले आपकी हाइट चेक की जाएगी और आपका चेस्ट चेक किया जाएगा। हाइट और चेस्ट के अगर आप क्वालिफाई हो पाते हैं तभी आपको उससे आगे की भर्ती, यानी उसके आगे की प्रोसेस के लिए क्या किया जाएगा, सम्मिलित किया जाएगा। इसको ध्यान रखना, ठीक है। अब आपका पता है कि कितने मार्क्स का फिजिकल होगा, हंड्रेड मार्क्स का, ठीक। फिजिकल है हंड्रेड मार्क्स का, क्वालिफाई कितना है फिफ्टी परसेंट, यानी फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट पे आपका क्वालिफिकेशन होगा फिजिकल का, यानी पचास प्रतिशत अंक आपको फिजिकल में लाने ही लाने हैं। और किसी भी स्तर पे अगर आप पचास परसेंट नहीं ला पाते, चाहे बॉल थ्रो में है, रनिंग में है, चिन अप में है, उठक बैठक में है, तो आपको यहां से बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या क्या होने वाला है इसमें। Cricket ball throw, cricket ball throw पहला, ठीक है। सेकंड होने वाली बच्चों इसमें लंबी कूद, लंबी कूद। थर्ड होना है इसमें चिनिंग अप, ये ग्रिप कैसे भी बना सकते हो, ठीक है, आप आगे पीछे चिनिंग अप। फोर्थ होना है इसमें बैठक प्लस दंड, उठक बैठक फिर पुशअप दंड, ठीक है। फिफ्थ होना है इसमें दौड़ या चाल, जो भी लिखते हो आप, दौड़ ऑब्लिक चाल। अब बताइए ये सब चीजें हैं, ये है आपका सौ मार्क्स के। अगर आपका फिजिकल अच्छा है, यही अगर आपने स्कोर कर दिया तो रिटर्न में आपके लिए बहुत हल्का हो जाएगा। अब इसको कैसे बांटा गया है देखो, ये बीस मार्क्स का, ये बीस मार्क्स का, इसके अलावा चिनिंग अप बीस मार्क्स के, बैठक और दंड बीस मार्क्स के, दौड़ और चाल बीस, यानी हर कोई क्या है बीस मार्क्स का, इसके बीस, इसके बीस, इसके बीस, इसके बीस और इसके बीस, ठीक है। अब ऐसे ही हवा में ऐसा नहीं कि मैंने क्रिकेट बॉल थ्रो फेंक दिया तो उसको बीस मिल जाएंगे, कोई ऐसा फिक्स नहीं है। उसमें क्या है, उसमें मीटर दिया होगा, इतने मीटर फेंकेगा तो पंद्रह नंबर, इतने फेंकेगा अठारह नंबर, इतने फेंकेगा बीस नंबर, वो पढ़ लेना, ठीक है। बॉल थ्रो की प्रैक्टिस अपना निकालना क्या क्या है चेक कर लेना, यानी आपकी दूरी के हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे कि कितने दूर आपने फेंका है, और मिनिमम क्वालिफाई होगा आपका इतना मीटर फेंकना है फेंकना है, अगर नहीं फेंक पाए वहीं बाहर कर देंगे, ठीक है। लंबी कूद, इतना फीट कूद दिया तो इतने नंबर, इतना फीट कूद दिया तो इतने नंबर, इतने फीट कूद दिया वो भी बटा हुआ है, यानी आप कितना फीट कूद पा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेंगे। चिनिंग अप कितने मार दिए, चार मारे, सात मारे, आठ मारे, उसके हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे। बैठक या दंड, ये दोनों, ये दस नंबर का बैठक, दस नंबर का दंड, दोनों को मिला के क्वालिफाई करना है। तो पहले आप उठक बैठक करोगे, कितने मिनट में कितने उसका पुशअप मारोगे, कितने मिनट में कितने जो भी है वो उसके हिसाब से मार्क्स। उसके बाद दौड़ या चाल, दौड़ या चाल आपके जो है बच्चों, ये है आपकी दौड़ या चाल, वो सिर्फ और सिर्फ कितना करना है समय के अकॉर्डिंग आपको इसमें दिया जाएगा, और शायद इसमें तीन चार किलोमीटर, तीन किलोमीटर कुछ ऐसा दौड़ना होगा, चेक कर लेना। यानी आपका जो फिजिकल है इस हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे, यानी आपको इन चीजों की प्रैक्टिस करनी ही करनी है। बॉल थ्रो, लंबी कूद, चिनिंग अप, बैठक, दंड, दौड़ व चाल। इसी प्रकार से इसको ध्यान देना, मार्क्स जो होंगे आपके फिजिकल व रिटर्न के बनेंगे। जब आप इसमें क्वालिफाई कर जाओगे, यानी इन सबको मिला के 100 में से अगर आप 50 नंबर ले आते हो और हर जगह क्वालिफाई हो, तब आप रिटर्न में बैठोगे। अगर 50 मार्क्स कहीं भी नहीं ला पाए, किसी में भी अगर आप फेल हो गए, तो आपको रिटर्न में ही ये फिजिकल में क्या कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा। यानी अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है। और उन छात्रों के लिए स्पेशली जिनकी उम्र 33 साल 34 साल हो चुकी है, मेरे समझ नहीं आ रहा कि वो कैसे 22-23 साल वालों के साथ फाइट करेंगे इस वाले फील्ड में, ठीक है। जैसे आपका ये आता है, इसी प्रकार से महिला अभ्यर्थियों के लिए भी अपने आप में क्या है, ये अपने फिजिकल है, ठीक है। महिला अभ्यर्थियों के लिए बहुत हार्ड भी कहें या बहुत इजी कहें, कुछ मैं नहीं कह सकता। ऊंचाई जो है इसमें पहले आपकी हाइट चेक की जाएगी, एक सौ बावन सेंटीमीटर, कहाँ, सामान्य व पिछड़ी वर्ग के लिए, सामान्य ऑब्लिक पिछड़े वर्ग के लिए, ठीक है। जबकि यही ऊंचाई आपकी हो जाती है कितना, एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर पर्वतीय एससी और एसटी के लिए, ठीक है। एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर ये कहां पे होगी, पर्वतीय एससी और एसटी वर्ग के लिए कहां हो जाएगी, एक सौ सैंतालीस मीटर हो जाएगी, ठीक है। अब ये जो है आपका, आपको ये पता होना चाहिए कि वजन महिलाओं के लिए जो न्यूनतम वजन रखा है वो 45 केजी, यानी आपका वजन जो होगा 45 केजी का होना ही होना चाहिए, ठीक है। फिजिकल का अगर इनकी बात करें महिलाओं के लिए, दो चीजें होंगी, एक इनका होगा चिनिंग अप, ठीक है, चिनिंग अप ये होंगे 50 मार्क्स का, और इसमें उसी आधार पर आपने कितने मारे कितने आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। दौड़ और चाल है 2 किलोमीटर, और कितने समय में आपने दो, दो किलोमीटर कर दिया, इसके आधार पे भी 50 मार्क्स का होगा, ठीक है। यानी इन दो के आधार पे आपका क्या होने वाला है, फिजिकल होने वाला है। और दौड़ 2 किलोमीटर आपने कितने समय में किया उसके आधार पे कैटेगराइज किया गया, 5 मिनट, 4 मिनट, जो भी है आपका, 8 मिनट, 10 मिनट, तो इसके आधार पे आपके मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अब ये तो नॉर्मल सी बात है, ये तो आप कॉमन खुद पढ़ते रहोगे कि क्या है क्या नहीं है। सबसे बड़ी और सबसे जो महत्वपूर्ण बात आती है वो आती है बच्चों आयु सीमा की, ठीक है। बच्चे पूछते रहते हैं कि सर एज क्या रहेगी इसमें, आयु सीमा। देखिए आयु सीमा है बच्चों उसमें 21 वर्ष से 35 वर्ष, यानी कोई भी ऐसा अभ्यर्थी जो 21 वर्ष से 35 वर्ष तक का है वो इसके फॉर्म को फिल कर सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसे छात्र जिन्होंने पूर्व में आवेदन किया था, पूर्व में आवेदन, उनके लिए एज की गणना होगी 1 जुलाई 2020 को। उनकी उम्र अधिकतम 35 वर्ष और न्यूनतम 21 वर्ष हो, यानी एक 35 वर्ष से आगे ना हो, 21 वर्ष से आगे ना हो। वो कब, 1 जुलाई 2020। आप लोग अपनी एज निकालना, 1 जुलाई 2020 को आप कितने साल के थे जिसने पहले आवेदन किए हैं, ठीक है। जिसने नए आवेदन किए हैं, जो अब पहली बार इस फॉर्म को भर रहा है, ठीक है, उसके लिए क्या है, 1 जुलाई 2022 को। आपकी उम्र न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। ये नए छात्र नए छात्र यहाँ से अपनी एज को चेक करेंगे कि कितने हैं, ठीक है। इसके बाद देखना, तो आपका जो आवेदन है, आपका अगर आपने पहले आवेदन किया है तो आप अपनी एज यहाँ से काउंट करोगे, इस डेट को चेक करोगे कि 1 जुलाई 2020 को आप कितने साल के थे। क्या आप 21 साल के थे न्यूनतम? अगर थे अधिकतम 35 के होने चाहिए, इससे ऊपर नहीं होने चाहिए। और नए आवेदन वाले जो हैं वो देखेंगे इस 1 जुलाई 2022 को आपकी एज न्यूनतम 21 है या अधिकतम 35 है, इनके बीच ही होनी चाहिए, इनसे कम और इससे ज्यादा नहीं चल पाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जो आता है बच्चों, सबसे महत्वपूर्ण चीजें हैं, ये तो आयु वगैरह होगी। अब आता है आपका जो अदर चीजें होती हैं। अदर चीजें का मतलब ये तो जो बेसिक इंफॉर्मेशन थी, 4-5 मिनट में आपको अदर चीजें समझा देता हूं वो, ठीक है। एक तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि फॉर्म गलत मत भरना, पहली चीज है फॉर्म को गलत मत भरना, ठीक है, यानी फॉर्म गलत भरने की कोई जरूरत नहीं है। दूसरा मतलब ये सोच समझ के फॉर्म भरना। दूसरा, ऐसे छात्र जिनका फोकस लेखपाल में है या जो दरोगा वगैरह या जो थोड़ा सा लगता है जिनको कि यार शारीरिक रूप से कैसे हम, तो डिस्टर्ब मत होना। फिर जरूरी नहीं है कि आप इसी फॉर्म को फिल कीजिए, क्योंकि इसका फिजिकल मैं खुद ही महसूस कर रहा हूं। मैं अगर कंपैरिजन करूं 22 साल और 23 साल के छात्रों के साथ 34 और 35 साल के छात्र, तो ये तो फिर यार कॉमन सेंस है ना, ह्यूमन हमारी बॉडी तो है, बताइए दोनों कैसे मतलब एक हम उसको नाप सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं 22 साल 23 साल के जो बच्चे होते हैं वो थोड़ा फुर्तीले, ज़्यादा उनके अंदर जुनून, जोश, युवा जो कह सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा 35 साल वाले बुजुर्ग हैं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन अगर हम फिजिकली अगर उनकी बात करें, दोनों को कंपैरिजन करें, तो 10-12 साल 13 साल का जब गैप आ जाता है तो यार कहीं ना कहीं मतलब कभी ना कभी आप भी 22-23 साल के रहे होंगे, और जो अभी 33-34 साल के हैं, और जो वो छात्र हैं जो अभी 21-22 साल के, वो भी कभी ना कभी 33-34 साल के होंगे। तो हम खुद ही देखिए, अब जो मैं 22 साल में था, मैं 30 सालों की उम्र में कैसे हो सकता हूँ सेम, बताइए, ठीक है। तो ये कॉमन सी बात है। तो अगर आपको लगता है कि आपको फॉर्म फिल करना चाहिए और आप फिजिकली फिट हैं, आप फाइट कर सकते हैं, और जो आपका ये वाला एग्जाम है कौन सा, जो फिजिकल वाला, इसमें एटलीस्ट आप 70 75 80 नंबर 85 नंबर तक स्कोर कर सकते हैं, तो रिटर्न में आप लोगों के लिए फायदा होगा जिनकी उम्र ज्यादा है, जो पहले से तैयारी करते आए हैं, ठीक है। और हाँ, अगर आपको लगता है नहीं यार अब फिजिकल नहीं होता, फिर बहुत ज्यादा फोकस या बहुत ज्यादा उसकी ओर ध्यान देने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण बात आती है वो क्या है, एक तो आपका जो ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ वगैरह का जो सर्टिफिकेट है आपका, वो उत्तराखंड से होना चाहिए या डोमिसाइल आपका उत्तराखंड का होना चाहिए, ठीक है। तो उसने साफ साफ लिखा है आपकी इंटरमीडिएट हाई स्कूल जो है वो उत्तराखंड से होना चाहिए, डोमिसाइल जो है आपका उत्तराखंड का होना चाहिए, इन दोनों में जो भी आपका उत्तराखंड है। इसके साथ साथ ही एक और महत्वपूर्ण चीज आती है, वो आती है आपकी कौन सी, जो आपका एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन वाला। मैं तो आपसे ये कहूंगा कर लो एम्प्लॉयमेंट, देखो बाध्यकारी है या नहीं है, क्यों इतना रिस्क लेना है, ठीक है। तो आप आजकल तो ऑनलाइन अपडेट हो जाता हो, आपका ऑनलाइन जो भी है अपडेट उसको करवा लीजिए और आपको कर भी लेना चाहिए, ठीक है। जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपडेटेड होना चाहिए, यानी फॉर्म भरने की अंतिम तिथि अगर आपको लगता है, देखना एक काम करना, सपोज आपका कोई डॉक्यूमेंट 20 नवंबर को एक्सपायर हो रहा है, ठीक है, और आपका उसको फिर रिन्यू कराना, तो उसको कल ही फॉर्म भर दीजिए आप। मतलब आपने जिस दिन फॉर्म भरा होना चाहिए उस दिन आपका वैलिड होना चाहिए। आप उस पर मत चक्कर में मत लगे रहना कि 5 दिसंबर तक फॉर्म भरने की तिथि है, मैं इसको पहले अपडेट करा लूँ, पता लगा वो अपडेट ही नहीं हो पाया हो तब तक, क्योंकि सिस्टम आप जानते हैं कभी कभी हम इस चीज़ में चक्कर में लगे रहते हैं, कर, करता ही नहीं कोई, उस टाइम होता ही नहीं है अपडेट, तो वहाँ पर समस्या आ जाती है। तो अपने डॉक्यूमेंट्स सारे अपडेट रखना और फॉर्म फिल करने में कोई बुराई नहीं है बच्चों, ठीक है। जरूर जरूर फॉर्म फिल करिएगा, जरूर अपनी तैयारी करिएगा। आज के समय में कहीं भी नौकरी मिल जाए, कहीं भी एक बार सेटलमेंट हो जाए तो बहुत बड़ी क्या होती है उपलब्धि मान के चलते, क्योंकि बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है तो आज आदमी दो रोटी का कहीं भी अगर अपने लिए व्यवस्था कर पाता है तो ये उसके लिए एक बहुत बड़ी जीत अपने आप में आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा अपनी तैयारी को जारी रखिए। इतने एग्जाम हैं, 5 से 6 एग्जाम सिमिलर पैटर्न पे आपके हैं, तो आप कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे स्टेबल हो जाएंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.